भिंडी का सीज़न है तो भाई सब्जी एक ही तरीके से क्यों बनाना, जबकि हम अलग अलग तरीके से सब्जी को बना सकते हैं। तो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए भिंडी की चार अलग अलग तरीके की सब्जी लेके आई हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बना रही हूँ besan wali bhindi. तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम भिंडी ली है। भिंडी को अच्छे से धो के उसके बाद साफ़ सूती कपड़े से पोंछ के भिंडी को बीच में से काट लिया है। तो इसके चार हिस्से कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे मसाले मिलाएंगे नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर आधी चम्मच और धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच। और यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, साथ में दो चम्मच यहाँ पे डाल देंगे बेसन। बेसन को भिंडी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन डालने से भिंडी की जो सब्जी है ना एकदम कुरकुरी बनती है, तो इसलिए यहाँ पे बेसन को अच्छे से मिक्स करें। तो यहाँ पे देखिए भिंडियों में बेसन अच्छे से मिक्स हो चुका था। तो उसके बाद क्या करा, यहाँ पे कढ़ाई में तेल डालेंगे और तेल जैसे ही गर्म हो तो उसके बाद भिंडी को डाल देंगे तेल में। और यहाँ पे हमें भिंडी को तेल में पाँच से सात मिनट के लिए पका लेना है। तो यहाँ पे भिंडी को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ फिफ्टी परसेंट तक ही यहाँ पे भिंडी को पकाना है। और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो पे रखेंगे। यहाँ पे मैं कम तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, अगर आप इन्हें फ्राई करना चाहते हैं तो आप फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना भिंडी को बीच-बीच में चलाते रहना है, क्योंकि मैंने यहाँ पे कम तेल का इस्तेमाल करा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फिफ्टी परसेंट हमारी जो भिंडियाँ हैं वो पक चुकी है। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड, आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो उसी कढ़ाई में मैंने फिर से तेल डाला और उसके बाद यहाँ पे जीरा डाला एक चम्मच और साथ में ना मैंने यहाँ पे प्याज डाला है दो मीडियम साइज़ के, जो कि मैंने अलग-अलग इनकी कलियाँ कर ली थी। तो यहाँ पे प्याज को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ कलर चेंज होने तक पकाना है, क्योंकि भिंडी की सब्जी में प्याज का एक ना क्रिस्पीनेस होना ज़रूरी होता है, तभी भिंडी की सब्जी अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मैंने जो भिंडी फ्राई कर रखे थे इसे भी जो है प्याज में डाल दिया। और अब यहाँ पे भिंडी को प्याज के साथ पाँच से सात मिनट के लिए पका लेना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे ना भिंडी को खुले में ही पकाना है, ढक के नहीं पकाना है। और बीच-बीच में पलटे से पलटते रहेंगे भिंडी को, जिससे कि भिंडी अच्छे से पक जाएगी। तो यहाँ पे देखिए पाँच मिनट होने के बाद आप यहाँ पे डालेंगे नमक। तो नमक स्वाद अनुसार डालिएगा, क्योंकि पहले भी नमक डाल रखा है। और आधी चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच आमचूर पाउडर। सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं तो इसके लिए पलटे से भिंडी के साथ मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए यहाँ पे भिंडी को मसालों के साथ पका लेंगे। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके थे। तो आप देख सकते हैं कि जो भिंडी की सब्जी है हमारी बनके तैयार हो गई है। यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे करेंगे हम सर्व। तो लीजिए यहाँ पे हमारी besan wali bhindi ki sabji बनके तैयार हो गई है, जो कि मिनटों में बनके तैयार हो जाती है। आप भिंडी की सब्जी में एक बार ये सब्जी भी ज़रूर ट्राई कीजिए। अब बनाते हैं dahi wali bhindi ki sabji. अगर आपको भिंडी की सब्जी ग्रेवी वाली चाहिए ना तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने भिंडी ली है ढाई सौ ग्राम। तो क्या करेंगे, यहाँ पे भिंडी का जो ऊपर और नीचे का जो सिरा होता है इसे थोड़ा-थोड़ा करके काट लेंगे और उसके बाद करना है भिंडी के दो हिस्से इस तरीके से काट लेंगे। अगर भिंडी ज़्यादा बड़ी है तो आप इसके तीन हिस्से कर सकते हैं और भिंडी को इस तरीके से बीच में से कट कर लेंगे। कट करने से क्या होगा कि जो भिंडी में मसाले हैं वो अच्छे से अंदर तक जाएंगे, जो कि टेस्टी होंगे। तो इसी तरीके से बाकी सभी काट लेंगे। और दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे पाँच चम्मच ली है दही। तो दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, तो इसमें मिलाते हैं हम कुछ मसाले। तो मैंने यहाँ पे आधी चम्मच लिया है लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पे धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच, आधी चम्मच डालेंगे यहाँ पे गरम मसाला और आधी चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से दही वाली जो भिंडी होती है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाती है। तो इन सभी मसालों को दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे देखिए सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं, तो इसे एक तरफ रखते हैं और दूसरी तरफ कढ़ाई में यहाँ पे तेल डालेंगे और तेल को यहाँ पे गरम कर लेंगे। और जैसे ही तेल गरम हो तो यहाँ पे जो भिंडी हमने काट के रखी थी ना, इन सबको जो है तेल में डाल देंगे। इस तरीके से भिंडी को पहले तेल में फ्राई करने से भिंडी की जो सब्ज़ी है ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। मैंने यहाँ पे एक चम्मच तेल का ही इस्तेमाल करा है, क्योंकि अगर ज़्यादा तेल डालेंगे ना तो ज़्यादा ऑयली हो जाएगा, इसलिए मैंने सिर्फ एक चम्मच तेल डाला है। और यहाँ पे फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट यहाँ पे भिंडी को पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो पे ही रखिएगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे ना, बीच-बीच में भिंडी को पलटते रहेंगे ताकि भिंडियाँ अच्छे से फ्राई हो जाए। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे भिंडी फ्राई होती जाती है तो भिंडी का कलर एकदम चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे भिंडी फ्राई हो गई थी तो इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने सभी भिंडियों को प्लेट में निकाल लिया है। तो क्या करना है, यहाँ पे ना एक चम्मच तेल और डालेंगे कढ़ाई में और उसके बाद डाल देंगे यहाँ पे आधी चम्मच जीरा और साथ में मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और दो यहाँ पे डालूँगी मैं हरी मिर्च, जो कि मैंने काट रखी हैं दो हिस्सों में। तो यहाँ पे बस दस सेकंड के लिए इन्हें तेल में पका लेंगे और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिए हैं एक मीडियम साइज़ प्याज, जो कि मैंने बारीक चॉप कर रखा है। तो प्याज को यहाँ पे कलर चेंज होने तक पका लेना है, यानी कि प्याज जब हल्के से पिंकिश हो जाए ना तो उतना ही पकाना है। तो यहाँ पे देखिए प्याज हल्का से पिंकिश हो चुका है। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम पे ही रखिएगा और अब डालेंगे यहाँ पे आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे दस सेकेंड के लिए इसे प्याज में पका लेंगे। इससे क्या होगा, सब्जी का जो कलर है बहुत अच्छा आता है। और अब यहाँ पे डालेंगे मिक्स की हुई दही। तो यहाँ पे ना गैस का फ्लेम एकदम लो पे रखिए, क्योंकि दही फट सकती है। और उसके बाद कंटिन्यूसली यहाँ पे करछी को चलाते रहें जब तक कि दही अच्छे से पक ना जाए।
और यहाँ पे देखिए दही अच्छे से मिक्स हो चुकी है तो यहाँ पे दो मिनट के लिए इसे ढक के पका लेंगे और दो मिनट बाद ढक्कन हटाएँगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि तेल सेपरेट हो चुका है मसालों में। तो एक बार फिर से ना एक मिनट के लिए मैं मसालों को पका लूँगी। और अब देख सकते हैं कि मसाले एकदम अच्छे और परफेक्ट पके हैं। अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी पानी। तो पानी एक से डेढ़ कटोरी ही इस्तेमाल करें, ज़्यादा पानी ना डालें क्योंकि ये सब्ज़ी ना लटपटी सी ही ज़्यादा अच्छी लगती है। और नमक डाल देंगे यहाँ पे स्वाद अनुसार, क्योंकि नमक हमने अभी तक नहीं डाला था। और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे नमक के साथ ग्रेवी को और उसके बाद पाँच मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। तो यहाँ पे जब पाँच मिनट हो जाए, यानी कि ग्रेवी में से उबाल आने लगे तो ढक्कन हटाएँगे और उसके बाद एक बार करछी को फिर से चला लेंगे। अब क्या करेंगे, भिंडी को ग्रेवी में डाल देंगे। आप इस तरीके से भिंडी की सब्ज़ी बनाएँगे तो ये सब्ज़ी ना आप चावल के साथ भी आप खा सकते हैं। और मैंने यहाँ पे ना दो टमाटर लिए थे जो कि मैंने चौड़े में काट रखे हैं। देखने में भी अच्छे लगते हैं और खाने में भी अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे भिंडी को ग्रेवी में एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से तीन से चार मिनट के लिए ग्रेवी के साथ भिंडी को यहाँ पे पका लेंगे और तीन से चार मिनट बाद ढक्कन हटाएँगे।
यहाँ पे हमारी dahi bhindi ki sabji बनके तैयार है और ये जो आपको ग्रेवी नज़र आ रही है, जैसे जैसे सब्जी ठंडी होगी तो ये ग्रेवी सूख जाएगी। और यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे हम प्लेट में सर्व करेंगे। इस dahi bhindi ki sabji को आप रोटी, पराठा, यहाँ तक कि आप चावल के साथ खा सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी वाली सब्जी पसंद है तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब बनाते हैं हम भिंडी की तीसरी सब्जी, bhindi do Pyaza. यहाँ पे भिंडी ले लेंगे और भिंडी के दो हिस्से कर लेंगे। Bhindi do Pyaza में भिंडी लंबे में ही कटी हो तभी अच्छी लगती है। और यहाँ पे मैंने प्याज लिए हैं दो मीडियम साइज़, जो कि मैंने चौड़े में काट रखे हैं और इनकी जो कलियाँ हैं उन्हें निकाल रखी है। प्लेट को एक तरफ रखेंगे और यहाँ पे लिए हैं दो मीडियम साइज़ टमाटर, जिसके कि मैंने बीज निकाल रखे हैं। टमाटर को मिक्सी जार में डाल देंगे। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ ली हैं, इसे भी टमाटर के साथ मिक्सी जार में डाल देंगे और ढक्कन लगा के यहाँ पे टमाटर को ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे टमाटर ग्राइंड हो चुके हैं, इसे कटोरी में पलट लेंगे और दूसरी तरफ यहाँ पे कढ़ाई में तेल डालेंगे दो चम्मच के करीब। और यहाँ पे पहले भिंडी डालनी है, जैसे कि मैंने अभी भी दो रेसिपी बनाई है तो उसमें पहले भिंडी को फ्राई करा है, तो सेम वैसे ही यहाँ पे भी भिंडी को पहले फ्राई करना है फिफ्टी परसेंट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। भिंडी यहाँ पे खुले में ही पकानी है, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया था। इस तरीके से भिंडी को पहले पकाएंगे तो भिंडी में जो चिपचिपापन होता है ना, तो वो नहीं लगेगा। तो इसके लिए भिंडी को कुछ देर के लिए छोड़ दे और फिर बीच में दोबारा से पलटे से भिंडी को चलाते रहे। इस तरीके से भिंडी पकाने में सात से आठ मिनट का टाइम लगेगा। तो यहाँ पे देखिए भिंडी अब फिफ्टी परसेंट पक चुकी है, तो इन्हें प्लेट में हम निकाल लेते हैं।
और यहाँ पे भिंडी निकालने के बाद सेम इसी कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच के करीब तेल और प्याज की जो कलियाँ हमने अलग करके रखी हुई थी तो क्या करेंगे, यहाँ पे प्याज की कलियों को सौते कर लेंगे। यानी कि यहाँ पे प्याज को हल्का सा पका लेंगे, ज़्यादा देर नहीं पकाना है, क्योंकि मैं यहाँ पे बना रही हूँ bhindi do Pyaza तो प्याज की यहाँ पे क्रिस्पीनेस रहना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, प्याज को मैंने एक मिनट के पका लिया और उसके बाद प्याज को निकाल लिया और फिर से यहाँ पे एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे। और तेल जैसे ही गर्म हो तो आधी चम्मच यहाँ पे जीरा डालेंगे, आधी चम्मच अजवाइन डालेंगे। साथ ही यहाँ पे मैंने लिए हैं दो मीडियम साइज़ प्याज जो कि मैंने बारीक चॉप कर रखे हैं और एक हरी मिर्च ली है जो कि दो हिस्से कर रखे हैं। तो यहाँ पे प्याज को भून लेना है, बस उतना ही भूनना है कलर चेंज होने तक। भिंडी की सब्ज़ी की यही तो खासियत है कि यहाँ पे प्याज को हमें ज़्यादा नहीं भूनना पड़ता है। और प्याज भूनने के बाद यहाँ पे टमाटर डालेंगे जो हमने ग्राइंड कर रखे थे ना तो टमाटर को भी यहाँ पे प्याज के साथ डाल देना है। और उसके बाद यहाँ पे डालेंगे आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर। साथ ही यहाँ पे डाल देंगे हम दो चम्मच के करीब धनिया पाउडर और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। और इन सभी मसालों को टमाटर प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक मिनट के लिए। और मिक्स करने के बाद इन्हें दो मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो मिनट हो चुके थे तो ढक्कन हटाएँगे। और यहाँ पे जो मसाला है ना वो हमारा भुन चुका है और तेल भी सेपरेट हो चुका है, दिखेगा नहीं क्योंकि तेल कम डाला है। तो यहाँ पे अब क्या करना है, जो भिंडियाँ हमने फ्राई करके रखी थी इसे कढ़ाई में डाल देंगे, साथ में ही प्याज को भी डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पे पाँच से सात मिनट के लिए भिंडी और प्याज को मसालों के साथ पका लेंगे। भिंडी की सब्ज़ी में जितना प्याज डालें उतना ही सब्ज़ी टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे सब्जियों को मैंने मसालों के साथ मिक्स कर लिया था, उसके बाद यहाँ पे पाँच मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। और जब पाँच मिनट हो जाए तो उसके बाद ढक्कन हटाएँगे और फिर से यहाँ पे सब्ज़ी को एक बार चला लेंगे। क्योंकि मैं यहाँ पे सब्ज़ी बना रही हूँ सूखी तो मसाले कढ़ाई में ना लगे तो इसके लिए भिंडी को बीच बीच में चलाते रहेंगे और चला के फिर से यहाँ पे ढक के पका लेंगे। इस तरीके से भिंडी को ढक के पकाएँगे तो भिंडी बहुत जल्दी पक जाएगी। तो यहाँ पे भिंडी को ना सिर्फ अभी 80 परसेंट ही पकाना है, बाकी का हम और मसालों के साथ पकाएँगे। तो यहाँ पे 80 परसेंट भिंडी पक चुकी थी तो उसके बाद मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ टमाटर लिए थे जिनका बीज निकाल के इन्हें चौड़े में काट लिया और उसके बाद आधी चम्मच यहाँ पे गरम मसाला डाला है और आधी चम्मच के करीब यहाँ पे डालेंगे आमचूर पाउडर और इन सबको भिंडी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से टमाटर को डालेंगे ना तो एक तो सब्ज़ी देखने में भी अच्छी लगती है और जो टेस्ट है वो भी बहुत अच्छा आता है। तो मसालों के साथ यहाँ पे भिंडी को दो मिनट के लिए पका लेंगे ढक के, ताकि मसालों का कच्चापन भी हट जाए और भिंडी भी अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे देखिए दो मिनट हो चुके थे तो उसके बाद मैंने ढक्कन हटाया और एक बार भिंडी को फिर से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे ना हल्के हाथों से ही भिंडी को मिक्स करें क्योंकि यहाँ पे भिंडी ऑलरेडी पक चुकी है, भिंडी बहुत जल्दी टूट जाती है। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद करेंगे और भिंडी की सब्जी को हम करेंगे सर्व।
तो लीजिए, यहाँ पे बन गई है हमारी bhindi do Pyaza की सब्जी। तो अब चौथी सब्जी बनाते हैं हम bharwa bhindi। Bharwa bhindi ऐसी है ना कि जिसे कि आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब चाहे आप खा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम भिंडी ली है। तो सबसे पहले क्या करना है, भिंडी के ऊपर और जो नीचे का हिस्सा है ना, इसे थोड़ा-थोड़ा काट लेना है और उसके बाद भिंडी को इस तरीके से बीच में से काट लेंगे और काट के हाथों से ना भिंडी को खोल देंगे ताकि भिंडी में जब मसाला भरे तो भिंडी में अच्छे से मसाला भर जाए। तो यहाँ पे मैंने सभी भिंडियों को काट लिया था, तो इसे एक तरफ रखते हैं और अब बनाते हैं भरने के लिए मसाला। तो मैंने यहाँ पे आधी कटोरी कच्ची मूंगफलियाँ ली हैं। कच्ची मूंगफली को रोस्ट कर लेंगे ताकि मूंगफलियों का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो यहाँ पे जब मूंगफलियाँ पक जाती है ना, यानी कि रोस्ट हो जाती है, तो इसमें से बड़ी अच्छी सी खुशबू आने लगती है। तो यहाँ पे मूंगफलियाँ रोस्ट हो चुकी है, तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे मूंगफलियों को निकाल लिया था और अब मैंने यहाँ पे लिया है दो चम्मच बेसन। बेसन को भी हमें यहाँ पे रोस्ट कर लेना है, ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ एक मिनट के लिए रोस्ट करना है। जब खुशबू आने लगे तो यहाँ पे बेसन को निकाल लीजिए। तो यहाँ पे देखिए दो मिनट हो चुका था और बेसन का जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है, तो इसे निकाल लेते हैं। और मैंने यहाँ पे जो मूंगफली रोस्ट करके रखी थी इसका छिलका निकाल लिया है। तो मूंगफली को यहाँ पे मिक्सी जार में डाल देंगे। ये जो मैं मसाला बना रही हूँ ना, आप इस मसाले को स्टोर करके रख सकते हैं और किसी भी भरवा सब्जी में आप बना सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है सौंफ। सौंफ का फ्लेवर भरवा सब्जी में बहुत ही अच्छा आता है। तो इन सबको कर लेना है ग्राइंड। तो यहाँ पे देखिए सभी को मैंने ग्राइंड कर लिया है। तो अब क्या करना है, सेम मिक्सी जार में जो हमने बेसन रोस्ट करके रखा हुआ था इसे भी डाल देंगे और साथ में डालेंगे मसाले। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच डाला है लाल मिर्च पाउडर, साथ में यहाँ पे आधी चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच, आधी चम्मच डालेंगे यहाँ पे हल्दी पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और आधी चम्मच के करीब डालेंगे गरम मसाला। और आमचूर पाउडर तो आपको जैसे मैंने पहले भी बताया था कि भिंडी की सब्जी में आमचूर पाउडर तो डालते ही डालते हैं। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे आमचूर पाउडर डाला है और इन सबको ना ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने से क्या होगा, सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो इन सभी मसालों को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे सभी मसालों को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और मसाले अभी लग रहे हैं ड्राई। तो क्या करें, इसके लिए यहाँ पे डालेंगे दो चम्मच तेल और तेल डालने के बाद मसालों को तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पे जो मसाला बनाया है ढाई सौ ग्राम की सब्जी के अकॉर्डिंग ही बनाया है। तो आप इस मसाले को ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं और उसके बाद फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और किसी भी भरवा सब्जी में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब करते हैं भिंडी में स्टफिंग। तो क्या करेंगे, भिंडी को ना इस तरीके से खोल देंगे और उसके बाद मसाला लेके भिंडी में स्टफ़ कर देंगे। तो जब आप स्टफ़ करें ना तो अंगूठे से इस तरीके से प्रेस करते हुए स्टफ़ करें भिंडी में, ताकि मसाला ज़्यादा से ज़्यादा भिंडी के अंदर भरे, जिससे कि सब्जी बहुत ही टेस्टी बने। तो यहाँ पे देखिए एक भिंडी को मैंने भर लिया है, तो इसी तरीके से दूसरी भिंडी में आपको भर के दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड आप इसी तरीके से बाकी सभी भिंडी को भर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सभी भिंडियों को भर लिया है।
तो यहाँ पे ना थोड़ा सा मसाला बच गया था तो इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। तो क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे तेल डालेंगे दो चम्मच के करीब और उसके बाद यहाँ पे जीरा डालेंगे एक चम्मच, एक पिंच के करीब हींग डालेंगे और यहाँ पे ना जीरा चटकने तक पका लेंगे दस सेकंड के लिए। और यहाँ पे देखिए दस सेकंड हो चुके थे तो क्या करना है, जो हमने भिंडी स्टफ़ करके रखी हुई थी इसे तेल में डाल देंगे। तो हल्के हाथों से डालें क्योंकि मसाले भर रखे हैं, वो तेल में गिर सकते हैं, तो इसलिए हल्के हाथों से भिंडी को डालें और उसके बाद हल्के हाथों से भिंडी को एक बार तेल में चला लें। और चलाने के बाद पाँच से सात मिनट के लिए ढक के यहाँ पे भिंडियों को पका लेंगे। और पाँच से सात मिनट जब हो जाए तो उसके बाद यहाँ पे ढक्कन हटाएंगे और भिंडी को ना यहाँ पे एक बार फिर से चला लेंगे। तो हल्के हाथों से ही चलाना है क्योंकि हमने यहाँ पे भिंडी में स्टफिंग कर रखी है और स्टफिंग बाहर ज़्यादा ना निकले तो इसके लिए भिंडी को हल्के हाथों से ही चलाएं। और पाँच मिनट बाद जो हमने मसाला बचा के रखा हुआ था तो इस मसाले को भिंडी के ऊपर डाल देंगे। इससे क्या होगा कि जो bharwa bhindi है ना एकदम मसालेदार बनेगा। तो यहाँ पे फिर से ना तीन से चार मिनट के लिए मसालों के साथ भिंडी को पका लेंगे मिक्स करने के बाद। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट हो चुके थे और ढक्कन हटाएंगे तो ये देखिए यहाँ पे हमारी bharwa bhindi बनके तैयार है। bharwa bhindi ना बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मसाले हमने डाले थे भिंडी में एकदम अच्छे से फिल हो रखे हैं और भिंडी एकदम मसालेदार बनी है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि भिंडी हमारी पकी है नहीं पकी है। तो देखिए भिंडी आसानी से टूट रही है और तो bhindi ki sabji यहाँ पे हमारी बनके तैयार हो गई है। तो लीजिए यहाँ पे हमारी चार तरीके की भिंडी बनके तैयार है। आपको जो रेसिपी पसंद आए आप उसे ट्राई कीजिएगा। I hope आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड बाय बाय, फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ।